नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का आपके ही अपने YouTube channel HRI news पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दोस्तों, दिन भर की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आ चुके हैं, जहां पर दोस्तों चलेंगे एक एक करके तमाम बेहद बड़ी अपडेट्स आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, अगर आप लोग भी bharatjodoyatra के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में ही बने बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा जय हिंद जय भारत। पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, congress ने हाथ से हाथ जोड़ो अभियान का किया है आगाज, घर घर पहुंच करके मोदी सरकार की विफलताएं बताएगी पार्टी। खबर आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, bharatjodoyatra की अपार सफलता के बाद congress ने राष्ट्रव्यापी हाथ से हाथ जोड़ो अभियान की शुरुआत कर दी है, जिसके तहत कार्यकर्ता घर घर पहुंच करके लोगों से मिलेंगे और उन्हें मोदी सरकार की विफलताओं से अवगत कराएंगे। इस अभियान में पार्टी कार्यकर्ता congress के नेता राहुल गांधी का लिखा पत्र और केंद्र सरकार के खिलाफ चार्जशीट यहां पर घर घर तक पहुंचाएंगे। और वहीं दूसरी तरफ बताते चलें, bharatjodoyatra लगातार यहां पर आगे बढ़ रही है। दो दिनों के विश्राम के बाद आज एक बार फिर से bharatjodoyatra शुरू हो चुकी है और यहां पर 30 जनवरी को bharatjodoyatra का समापन कार्यक्रम है। यात्रा अपने अंतिम चरण के लिए कश्मीर घाटी में प्रवेश करेगी। आज यहां पर 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर के दोस्तों बड़ी अपडेट आ रही है। अगर एकजुट हो गया विपक्ष तो बीजेपी के लिए खतरा है। आंकड़े कह रहे हैं कि गिर सकती है बनती हुई सरकार। खबर आप लोगों को बताते चलें क्या कुछ है पूरा मामला। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर के सभी पार्टियों ने तैयारियां शुरू कर दी है। बीजेपी एक बार फिर जहां पूर्ण बहुमत से वापसी के लिए रणनीति बनाने में जुटी है, तो वहीं विपक्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को घेरने की लगातार योजना भी बना रहा है। इस बीच देश की जनता के मूड को जानने का दावा करने वाला एक सर्वे आया है। सर्वे इस बात पर है कि अगर अभी लोकसभा चुनाव हो तो किसे बहुमत मिलेगा। सर्वे में लोकसभा चुनाव को लेकर के बेहद ही दिलचस्प तस्वीर सामने निकल के आई है। बताते चलें, इंडिया टुडे और सी वोटर के सर्वे में लोगों से सवाल किया गया कि अगर आज देश में लोकसभा के चुनाव हो तो किसकी सरकार बनेगी। इस सवाल के जवाब में बहुमत एनडीए की सरकार के पक्ष में आया, यानी अभी चुनाव हो तो एक बार फिर से एनडीए की सरकार बन सकती है, ऐसा सर्वे में बताया गया है। हालांकि congress के प्रदर्शन में यहां पर सुधार होता हुआ दिख रहा है, लेकिन अभी यह इतना नहीं है कि मोदी सरकार को हटा सके। और वहीं आप लोगों को बताते चलें, सर्वे के अनुसार यहाँ पर एक बात समझने वाली है कि भले ही सर्वे में एनडीए को बहुमत मिलता हुआ दिख रहा है, लेकिन यह उसके लिए अच्छा संकेत नहीं है। आंकड़े बता रहे हैं कि भले ही अभी एनडीए बहुमत में नजर आ रहा है सर्वे के अनुसार, लेकिन अगर विपक्ष एकजुट हो गया तो बनती हुई सरकार बीजेपी के हाथ से फिसल सकती है।
क्योंकि यहाँ पर सर्वे के अनुसार अकेले दम पर भाजपा बहुमत से दूर है, लेकिन एनडीए को बहुमत मिल रहा है सर्वे में। आंकड़े बताते चलें, सर्वे के मुताबिक लोकसभा की 543 सीटों में से दो सौ अट्ठानवे सीटें एनडीए गठबंधन को मिलती हुई दिखाई गई हैं। वहीं कांग्रेस के नेतृत्व वाले यूपीए को एक सौ तिरपन सीटें मिल रही हैं, अन्य के खाते में बानवे सीटें जा रही हैं। और अगर यहाँ पर विपक्ष एकजुट हो जाए तो काफी कड़ा मुकाबला देखने को मिल सकता है 2024 के लोकसभा चुनाव में, क्योंकि लगातार congressparty काफी एक्टिव मोड में नजर आ रही है। इस सर्वे पे दोस्तों आप लोगों की क्या कुछ राय है, कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अपनी राय। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। किसानों का फिर दिल्ली कूच का ऐलान 15 से 22 मार्च के बीच होगा जबरदस्त प्रदर्शन, कहा इस बार होगी आर पार की लड़ाई। जी हां दोस्तों, खबर बताते चलें, मोदी सरकार के वादा खिलाफी से ठगे महसूस कर रहे किसानों ने अंततः एक बार फिर दिल्ली कूच का ऐलान कर दिया है। गन्ने के भाव से लेकर के फसलों के एमएसपी तक की लड़ाई दिल्ली में ही लड़ने के फैसले पर मोहर किसानों ने अब लगा दी है। काफी वक्त से किसानों में एक बड़े आंदोलन की आहट साफ तौर पर सुनाई दे रही थी। किसान इस बात को शिद्दत से महसूस कर रहा था कि मोदी सरकार ने उसके साथ किया गया कोई वादा पूरा नहीं किया। यहां तक कि पिछले एक वर्ष में कभी भी मोदी सरकार ने उनसे बात तक करना मुनासिब नहीं समझा। और वहीं बताते चलें, इसी के मद्देनजर अब किसानों ने बड़ा ऐलान कर दिया है और कहा है कि अब वक्त आर पार की लड़ाई का है। और वहीं दूसरी तरफ बीकेयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा है कि अगर किसानों को अपनी नस्ल और फसल बचानी है तो अपने ट्रैक्टरों को तैयार रखना होगा, कभी भी जरूरत पड़ सकती है। इसके साथ ही बताते चले, पंजाब के किसान नेता डॉक्टर दर्शन पाल ने कहा है कि एमएसपी गारंटी कानून, स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू करवाना और किसानों को कर्जा मुक्त करवाना है। अजय मिश्रा टेनी को उसके पद से बर्खास्त करवाने के साथ ही उसे कड़ी सजा दिलवानी है। संयुक्त किसान मोर्चा 2023 में मोदी सरकार को झुकाएगा और अपनी मांगे मनवाएगा। मार्च में दिल्ली में होने वाला प्रदर्शन बहुत बड़ा होगा, इसके लिए सभी तैयारियां की जा रही हैं। ये यहाँ पर देख सकते हैं, संयुक्त किसान मोर्चा एक बार फिर से एक्टिव हो चुका है और यहां पर देश भर के किसान संगठन संयुक्त किसान मोर्चा के बैनर तले करेंगे दिल्ली में जबरदस्त प्रदर्शन। एक और बड़ी खबर आ रही है। शिंदे के गृह क्षेत्र में उद्धव ठाकरे बोले, पूरा देश जानता है कि वे बिके हुए हैं। खबर बताते चलें, शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के प्रमुख उद्धव ठाकरे ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को उनके गृह क्षेत्र में जाकर के उनकी तीखी आलोचना की है। उन्होंने शिंदे का नाम लिए बिना शिवसेना के साथ साथ महाराष्ट्र से विश्वासघात करने के लिए आड़े हाथ लिया है और कहा है कि पूरा देश जानता है कि वे बिके हुए हैं और कितने में बिके हैं। इसके साथ ही उद्धव ठाकरे ने आगे कहा है कि यहाँ पूरे देश में पता चल गया है, हर कोने-कोने में पता है कि ये लोग कितने में बिके हैं और शिवसेना में फूट ने न केवल पार्टी बल्कि महाराष्ट्र को भी बदनाम किया है। ये यहाँ पर जबरदस्त तरीके से एकनाथ शिंदे पर भड़के हैं उद्धव ठाकरे। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों।
मोदी के मित्र अडानी बड़ी मुश्किल में, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर कांग्रेस की मांग, कहा अडानी ग्रुप पर आरोपों की आरबीआई और सेबी करे जांच। खबर बताते चलें, कांग्रेस ने अडानी ग्रुप को लेकर के हिंडनबर्ग रिसर्च की एक रिपोर्ट के बाद भारतीय रिजर्व बैंक और सेबी से जांच की मांग की है। कांग्रेस ने कहा है कि इस मामले की गंभीर जांच होनी चाहिए। पार्टी के महासचिव जयराम रमेश ने कहा है कि आरोपों की भारतीय वित्तीय प्रणाली की स्थिरता और सुरक्षा के लिए जिम्मेदार आरबीआई और सेबी के द्वारा जांच की बहुत आवश्यकता है। इसके साथ ही यहां पर जानकारी के लिए बताते चलें, रिपोर्ट में बताया गया है कि अडानी समूह की कंपनियां भारी कर्ज के बोझ से दबी हुई हैं और इसके साथ ही यहां पर congressparty का कहना है कि जिन बैंकों ने यहां पर अडानी ग्रुप को कर्ज दिया है उन पर भी मुश्किल आ सकती है। ये यहां पर दोस्तों देख सकते हैं कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद यहां पर अडानी ग्रुप मुश्किल में फंसता हुआ नजर आ रहा है और अब तो congressparty ने भी जांच की मांग कर दी है। इस बीच एक और अपडेट आ रही है, एमसीडी में हमारी सरकार बनने नहीं दे रही है बीजेपी, बोले हैं आम आदमी पार्टी के नेता सौरभ भारद्वाज। खबर जान लेते हैं, आम आदमी पार्टी मेयर और डिप्टी मेयर चुनाव कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है। आम आदमी पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की है और जल्द वोटिंग करवाने और एल्डरमैन को मत डालने से रोकने की मांग रखी है। आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता सौरभ भारद्वाज ने कहा है कि दिल्ली वालों ने एमसीडी के अंदर आम आदमी पार्टी को बहुमत दिया है, लेकिन बीजेपी गंदी राजनीति के कारण हमारी सरकार नहीं बनने दे रही है। आम आदमी पार्टी अपने लीडर ऑफ द हाउस और मेयर प्रत्याशी के लिए सुप्रीम कोर्ट गई है और वहीं बीजेपी ने यहां पर बौखलाहट में कहा है कि जनता को गुमराह करने का काम कर रही है आम आदमी पार्टी और दोनों ही पार्टियां अब आमने सामने आ चुकी हैं। इसके साथ ही अगली खबर बताते चलें, शाहरुख खान की फिल्म पठान ने बॉक्स ऑफिस पर उड़ाया है गर्दा, दो दिन में कलेक्शन 100 करोड़ के भी पार। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, तमाम विवादों के बाद रिलीज हुई पठान का क्रेज ऑडियंस के सिर चढ़कर के बोल रहा है। ओपनिंग डे पर बॉक्स ऑफिस पर धुआंधार कमाई के बाद यहां पर दूसरे दिन भी फिल्म ने टिकट खिड़की पर शानदार कलेक्शन का यहां पर नया रिकॉर्ड बना दिया है और कमाई के मामले में अब यह कलेक्शन यहां पर 100 करोड़ के भी पार जा चुका है। ताबड़तोड़ कमाई कर रही है पठान। ये यहां पर इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें दोस्तों, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।